मसूरी में रन्फोर नैशन का किया गया आयोजन नमस्कार आप देख रहे हैं UK24 इंटो 7 नियूग सवतंतरता दीवस के उपलक्ष में कुछ दिन पूर्वर से ही प्रतिवर्ष कहीं प्रतियोगता का आयोजन किया जाता है जिसमें रन्फोर नैशन भी बहुत एहम भूमिकार रखती है प्रतिवर्ष की भाती इस वर्ष भी मसूरी स्पोर्शन कल्चर अचोशेशन और रोटरी कलब मसूरी के द्वारा के लोग मेमोरियल चर्च लाज टिबबा मसूरी में इसका एजन किया गया जिसमें 18 विद्यालों के 400 बच्चों ने प्रतिबाद किया इस मौके पर ITBP से सेवा निर्वित आईजी और रोटरी कलब मसूरी के अध्याष मनिरंजन त्रिपाधी ने बताया कि प्रतिवर्ष की बाती इस वर्ष भी S.S.C.A. और रोटरी कलब के माध्यम से यहाँ पर 12th रेंट फॉर्ण नेशन का आईजन किया गया है जिसमें हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम के विद्यालों के बच्चे प्रतिबाद कर रहे है जिसका उद्देश यह है कि हिंदी माध्यम और अंग्रेजी माध्यम दोनों माध्यम में के बच्चे एक दूसरे से परिचित हो सके और एक स्थर पर सभी विद्यालों के बच्चे अलगलग कैटेगरी में डोड़े और अपने स्थर का मुल्यानकन कर उसमें सुभार करे उन्होंने बताया कि अंडर 10 बॉइज अंगर्स, अंडर 14 बॉइज अंगर्स, अंडर 16 बॉइज अंगर्स, अंडर 19 बॉइज अंगर्स और open men and women race का आईजन किया गया है जिसके 4 country race का भी आईजन किया गया है क्या आप देहरादून एयरपोर्ट से आराम दायक और विश्वसनिय टैक्सी की तलाश में है Trueway Taxi Service आप के लिए लाया है बहतरीन सेवाओं के साथ किफायती रेट्स में Taxi Services आप हमारी टैक्सी देहरादून एयरपोर्ट से मसूरी, हरिद्वार, रिशिकेश वा अन्य जगहों के लिए बुक कर सकते हैं हम आपको देते हैं 24 hours GPS tracking system for safety, प्रमानित और विश्वसनिय ड्राइवर, वपारदर्शी और उचित कीमतें तो आज ही बुक कीजिए True Way Taxi Service अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें और यह हर साल होती है, हर साल इसीत प्रकाश रहती है, उच्साब बढ़ रहा है और इसका standard में बढ़ रहा है, और अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं अच्छी timing दे रहा है जी हाँ, क्योंकि हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम की बीच में कोई भी प्रतिसफरदा मुच्छी में नहीं होती है यह एक माधियम है कि एक दुस्य के साथ यहां पर आकर दौर सकें और एक दुस्य से मिल सकें और उनके साथ कंपपटिशन कर सकें ताकि उनके बीच में जो गाफ है वो जो एसास करते हैं हिंदी मीडियम के खास तौर पर वो ना रह सकें और बच्चा अपनी ग्रोथ को देख सकें जी हां बिल्कुल क्योंकि अगर खेल नहीं होंगे तो बच्चा मोबाइल पर रहेगा आप देखिए कोविट के बाद बच्चों को खेलों में लाना बहुत मुश्किल हो रहा है और अगर मुश्य में खेल आयो की खूते हैं लगाता है चाहे किसी भी श्रेडिम हो तो बच संस्ता हैं एक रोटरी मसूरी और एक मसूरी स्पोर्ट्स और कल्चरल असोसीएशन के दोनों मिलकर के इस कारिकरम को करते हैं तर्थिवर्ष करते हैं यह इस बार हमारा बारवार रंपद नेशन है और हमेशा जो इंडिपेंडेंस डे होता है इससे दोई दिन पहले करते ह इस बार जो है जैसे आपने बोला हमारे बच्चों में 18 स्कूल आए हैं बच्चों के जिनमें अंडर 10 अफ एज अंडर 14 अफ एज अंडर 16 अफ एज और अंडर 19 अफ एज लड़के भी हैं लड़कियां भी हैं जो पाटिस्पेट कर रहे हैं सब मिलाके 18 स्कूल के करीब 320 हुआ हुआ है इस वर्ष हमने एक नए प्रतियों की दा करी है जिसको कि हम ओपन के रहे हैं इसमें कि हमारे पास ITPP के जवान भी हैं ITPP से महिलाएं भी हैं और हमारे बाकी बच्चे जो कॉलेजिस के हैं वह भी पाटिसिपेट कर रहे हैं सब मिलाके करीब 48 हैं जो इस बार क खास मकसद यह है कि दोनों तरफ से समा को भुलाने का कि बच्चे आपस में एक साथ मिल जूल के दोड़ते हैं साथ कम से कम 3-4 घंटे बिटाते भी हैं और एक दूसरे के बारे में जानते हैं यह लाए कि गाउं की गलियों से शहर के शोर शराबेत हम लाते हैं सही खबर आ आप देख रहे हैं UK 24-7 News खबर वही जो है सच सही